नमस्कार मैं तापोशी आज हम आटे का पूरी बनाया इस तरह का पूरी आप भी बनाईए और खाईए खा कर देखिए अब अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कॉमेंट करें आए अब हम पूरी को बना लेते हैं पूरी बनाने के लिए हमने आटा लगा लिए आटे को थोड़ा सक्त लगाना है पूरी का आटा सक्त लगाना है हमने इस आटे को जिस तरह हमने रोटी और पडाठे का आटा लगाया था उसी तरह इस आटे को भी लगाना है लेकिन इसमें थोड़ा कम पानी देना है सक्त करके गूतना है और इसको हम आटा लगा के दस मिनिट ढख कर रखेते अब हम इससे पूरी बनाएंगे पूरी बनाने के लिए इस तरह का छोटा-छोटा पेरे बना लिए इस छोटे-छोटे पेरे से हम पूरी बनाएंगे और इसको हमको ढख कर रखना है पाच्छे करके पूरी हम बेलेंगे और इसको हम ढख कर रखेंगे ताकि आटा सुख ना जाए हावा में हम छे पेरे नि तेल चाहिए अब हम एक एक पेरे लेंगे तेल में थुड़ा लगाएंगे तेल अब हम इसको बेलेंगे इसको रोटी के जैसे बेलना है लेकिन ये छोटा अकार के होगा हमागमा कर बेलना है हमने यहां आटा का पूरी बना रहे है आप चाहे तो आधा आटा और आधा मैदा भी ले सकते हैं या सिर्फ मैदा का भी बना सकते हैं इसी तरह से हमने और एक बेल लेते हैं कि दयने हुआ हぇ मैं पूरी का आटा को ठुटा सब्थ रखना है या यह को जादा नरम नहीं बनाना है इसतरह का छोटा है शोटा-छोटा को बेल लेना है हम 6 पूरी बेलेंगे और उसको तल लेंगे, एक साथ सभी पूरी को बेलना नहीं है, न तो सुख जाएगा पूरी, फिर फूलेगा नहीं अच्छा से, इस तरह से हमने 6 पूरी को बेल लेंगे, फिर इसके बाद और छे बनाएंगे, इस तरह सा बनाना है, एक साथ बनाना नह कड़ाय में तेल डालें तेल गरम हो गया अब हम इसमें पूरी डालेंगे एक एक करके पूरी को भूंडा आए बिखे दोनों साइड से बन गया अब हम इसको निकाल लेंगे फिर एक पूरी डालेंगे इसको पलट देंगे ग्यास का फ्लेम तेज रखना है यह भी बन गया इसको भी निकाल लेते हैं धे लेते हैं इस तरह से हमने तभी पूरी को बनाना है देखिए मेरा सब पूरी भून गए देखिए इस तरह से सभी पूरी को भूनना है और इसको हम अब सर्फ करेंगे हम देखिए हमारा पूरी तयार है इसको हम सब्जी कसं सर्फ किये है आप कोई भी सब्जी हमने यहां अलू मटर कुमड़ा या कद्दू से हम सर्फ किये सब्जी और आप भी बनाईए इस तरह से सुबा का नास्ता में इस तरह का आप बना सकते हैं नास्ते में पूरी और सब्जी आप बनाईए खाईए और हमारे साथ सेयर करें बिल्हेँगला